नमस्कार आप देखने हैं गुड लग टुड़े आपके साथ मैं हूँ सुनीता रायशर्मा और हमारे साथ मौजूद हैं पंडित शेल इंद्रपान्डे पंडित जी स्वागत है आपका नमस्कार तो आज हम बात करने वाले हैं नरक चतुरदशी यानि की छोटी दिवाली की छोटी दिवाली को क्यों इतना खास माना जाता है आखिर नरक चतुरदशी की क्या है महिमा और किन बातों का आपको इस दिन खास तोर पर ध्यान रखना है कौन से छोटे उपाए आपके तमाम बि देखे नरक चतुर्दशी पर शाम के समय यानि छोटी दीपावली पर शाम के समय हनुमान मंदिर में लाल वस्त्र अर्पित करना चाहिए लाल वस्त्र कितना भी लंबा हो सकता है लाल वस्त्र हनुमान मंदिर में चड़ाईए अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आप मुकदमे से और विवादों से बड़ी आसानी से छुटकारा पा जाएंगे तो छोटी दीपावली पर आप एक लाल वस्त्र हनुमान जी के मंदिर में चड़ाएं और मुकदमे विवादों से छुटकारा पाने का प्रियास करें पाने की प्राथना करें और चलिए अब बात पंचांग की करते हैं तो 11 नुवंबर का पंचांग क्या कहता है जान लेंगे पंड़त जी से दिनांक 11 नुवंबर दो हजार तेईस दिन शनीवार तिथी है कार्तिक क्रिश्न पक्ष की त्रियोदिशी तिथी दोपहर एक बज के संटावन मिनट तक नक्षत्र है चित्रा नक्षत्र चंद्रमा कन्या राशी में संचरण कर रहे हैं दोपहर एक बज के दो मिनट तक राहुकाल का समय प्रात ह काल नौ बजे से दस बचकर तीस मिनट तक पूर्व दिशा की तरफ यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है, मजबूरी है तो जरासा घी खाकर और भगवान का समर्ण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे और शली अब हम चर्चा की शुरुआत करते हैं तो नरक चतुर्दशी का पर्व है क्या? इसकी क्या महिमा है? इसका महत्व क्या है? सबसे पहले ये जान लेते हैं, पंदत जी देखिए, दीपावली के एक दिन पहले का जो दिन होता है जिसको हम छोटी दीपावली भी कहते हैं वो दिन सौंदर्य प्राप्ती का दिन है और आयू प्राप्ती का दिन है इस दिन आयू के देवता यमराज की उपासना की जाती है और सौंदर्य प्राप्ती का प्रियोग किया जाता है इस दिन भगवान कृष्ण की उपासना भी की जाती है क्योंकि इसी दिन माना जाता है उन्होंने नरका सुर्का वद किया था कहीं कहीं पर ये भी माना जाता है कि छोटी दीपावली के दिन हनुमान जी का जन्म भी हुआ था जीवन में अगर आयू की समस्या है या स्वास्त की समस्या है तो इस दिन के प्रियोगों से आयू और स्वास्त की समस्या दूर होती है नरका सुर्की वज़े से इसको नरक चतुर्दशी कहते हैं लेकिन वास्तव में इस दिन पूजा उपासना करने से इस दिन प्राथना करने से नरक का निवारण होता है या नरक में जाने से मुक्ती मिलती है इसलिए इसका सही नाम नरक निवारण चतुरदशी है तो इस बार नरक निवारण चतुरदशी 11 नवंबर को है जिसका हम पालन करेंगे नरक के कश्टों से बचेंगे सौंदर ये प्राप्त करेंगे और लंबी आयू का वरदान जीवन में प्राप्त होगा जी हां और इसके क्या तरीके होंगे क्या उपाय आप करेंगे इसके बारे में आगे तो जानकारी लेंगे ही उसके पहले राशी फल की शुरुवात कर लेते हैं मेश व्रिशब और मिथुन राशी का दैनिक राशी फल क्या है जान लेते हैं पंड़त जी से मेश राशी स्वास्थ के मामले में लापरवाही मत करियेगा धन की स्थिती आपकी कुल मिलाकर ठीक रहेगी काफी व्यस्थता आपकी बनी रहेगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 प्रतिशत जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा व्रिशब राशी संतान की उन्नती होगी आकरस्मिक धन का लाब होगा मानसिक चिन्ताएं आपकी कम होगी खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राशी स्थान परिवर्तन के लिए तैयार रहिए परिवार में विवादों से बचाव करें शाम से इस्थितियों में सुधार होना शुरू होगा शनी मंत्र का अगर जब कर लें ओम शंग शने शराय नमह तो दिन की मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगी शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 65 प्रतिशत जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा तो आज हम नरक चतुरदशी की महिमा समझने की कोशिश कर रहे हैं पंड़त जी इस दिन के कई अलग-अलग गुन बताएगे हैं इसमें से एक संबंध स्नान और सौंदर्य से भी है लेकिन कैसे इस दिन को सौंदर्य से जोड़ कर देखा जाता है नरक निवारन चतुरदशी या नरक चतुरदशी को रूप चतुरदशी भी कहते हैं क्या संबंध है इसका सौंदर्य से इस दिन प्रातह काल या सायं काल चंद्रमा की रोशनी में जल से इसनान करना चाहिए इस दिन विशेश चीज का उबटन लगाकर नहाना अच्छा होता है जल जो है वो गर्म ना हो ताजा या शीतल जल होना चाहिए ऐसा करने से न केवल अद्भुत सौंदर्य की और रूप की प्राप्ती होती है बलकि स्वास्त की तमाम समस्याएं दूर होती हैं इस दिन स्नान करने के बाद दीपक भी जलाया जाता है पवित्र नदियों के किनारे या मंदिरों में इस दिन दीपक जलाना बहुत अच्छा होता है तो अगर आप नरक निवारन चतुर दशी पर अर्ली मौर्निंग भोर में या शाम को सुरियास्त के बाद उबटन लगा करके इसनान करते हैं उसके बाद नदि के किनारे या मंदिर में दीप दान करते हैं तो इसके परिडाम इसके प्रभाव आपके लिए बहुत बेहतर होंगे और इससे आपको रूप सौंदरी की प्राप्ती होगी और आपका स्वास्थ्य लगातार बेहतर होता चला जाएगा और चलीए अब बात कर लेते हैं करक सिंग और कन्याराशी की फिर एक बार नरक चतुर्दर्शी को लेकर जानकारी लेंगे 25 से करक राशी धन की स्थिती आपकी कुल मिलाकर ठीक रहेगी परिवार का सहियोग आपके साथ बना रहेगा चोड़ चपेट से इस समय बचाव करिएगा खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिंग राशी धनलाब के योग बन रहे हैं परिवार में खुशहाली आएगी यात्रा के योग दिख रहे हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 80 प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी आर्थिक स्थिती में सुधार होगा उपहार सम्मान का आपको लाब मिलेगा पारिवारिक कारियों में आप व्यस्त रहेंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर वस्तरों का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा बैंगनी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है पचासी प्रतिशक सबसे जादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है और चलिए अब आगे बढ़ते हुए आपके सवालों का कर लेते हैं रुख तो हमारे शो में आज पहला सवाल कहां से आया है जानते हैं पंदित जी से जी आज का पहला प्रश्न नम्रता जी ने हमें लिखा है और नम्रता जी हमें फरीदाबाद से मेल लिखती है इनकी जन्म की तारीक है 7 फरवरी 1981 जन्म का समय शाम को 4 बच के 10 मिनट और जन्म का स्थान है दिली में लिखती हैं फरीदाबाद से नम्रता जी लिख रही हैं कि पारिवारी जीवन में अशान्ती बहुत है बहुत समय से कोशिश कर रही हैं कि जीवन बेहतर हो जाए लेकिन जीवन बेहतर नहीं हो पा रहा है तो क्या ये विवाह आगे चल पाएगा आगे का वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा नम्रता आपकी कुंडली के हिसाब से आपका विवाह आगे जरूर चलेगा बहुत परिशान होने की या चिंता करने की स्थिती नहीं है आपकी कुंडली में चीजें जोलाई दो हजार चौबिस से बेहतर हो जाएंगी और आगे आपका विवाह बचेगा भी और चलेगा भी दूसरी बात ये है कि अभी थोड़ी शान्ती बनाए रखिए अभी कुरोध मत करिए कोई बड़ा निर्ड़े मत लीजिएगा क्योंकि आने वाले समय में ये तमाम इस्थितियां आपकी जरूर बेहतर हो जाएंगी फिलहाल आप ऐसा करें एक ओपल बनवा करके पहन लें लगभग 12 से 14 रत्ती का ओपल चान्दी की अंगूठी में दाहिने हाथ की तरजनी उंगली में शुक्रवार की शाम को एक ओपल पहन लें और सुबह शाम दोनों समय एक सो आठ बार नमः शिवाय इस मंत्र का अगर आप जब करें तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा और चलिया वक्त आज की अगले सवाल का हो गया है यानि की दूसरे सवाल का लेकिन उसके पहले आपको याद दिला दें जी की जन्म की तारीक है 23 जनवरी 1996 जन्म का समय है रात के 9 बच के 10 मिनट और जन्म का स्थान है कन्नोज में लिखते हैं इटावा से अभिशेग जी लिख रहे हैं कि मैं सरकारी नोकरी की तैयारी कुछ समय से कर रहा हूँ क्या मुझे सरकारी नोकरी मिल पाएगी सरकारी नोकरी मिलने की मेरी कुंडली में मेरे जीवन में क्या संभावनाएं बनती हैं अभिशेग जी आपकी कुंडली के हिसाब से निश्चित रूप से आप गवर्मेंट जॉब में जाएंगे और अगर आप ठीक से परिश्रम करें तो साल 2025 में आपके गवर्मेंट जॉब में जाने के योग जरूर बनते हैं तो आप अपनी तैयारी जारी रखिए उसमें कहीं कोई समस्या नहीं है आप ठीक तरीके से तैयारी कर सकें आपका ठीक तरीके से सेलेक्शन हो जाए इसके लिए आप एक पन्ना बन्वा के पहन लें लगभग 6 से 8 रती का पन्ना चान्दी की अंगूठी में दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में बुद्धवार की शाम को एक पन्ना बन्वा करके पहने रोज सुबह सूर्य भगवान को जल चड़ाएं और सूर्य भगवान के सामने खड़े होकर या बैठ करके हनुमान चालिसा का पाठ करें आपके लिए बहुत बेहतर होगा और चलिए अब आगे बढ़ते हुए एक बार फिर से बात करते हैं नरक चतुर्दशी को लेकर तो नरक चतुर्दशी पर दिरगायू और अच्छे स्वास्त के लिए किस प्रकार दीपक का प्रियोग आप कर सकते हैं अब यह जान लेते हैं स्वास्थ बेहतर होता है कैसे जलता है यह देखिए नरक चतुर्दशी पर मुख्य रूप से एक दीपक जलाते हैं लंबी आयू के लिए और अच्छे स्वास्थ के लिए इसको यम देवता के लिए दीपदान कहा जाता है घर के मुख्य द्वार के निकलते समय आपके लेफ्ट साइड में घर के मुख्य द्वार के बाई तरफ अनाज की एक धेरी रखिए इस पर सरसों के तेल का एक मुखी दीपक जलाईए दीपक की जो बाती है उसकी लौँ है उसका मुख दक्षण दिशा की तरफ होना चाहिए दीपक जलाने के बाद वहाँ पर फूल और जल चड़ा करके लंबी आयू की और अच्छे स्वास्थ की प्राथना करिये इसको यम का दीपक कहते हैं और नरक निवारन चतुर दशी पर एक बड़ा सा दीपक इस तरीके का घर के मुखे द्वार पर जरूर जलना चाहिए इससे आयू लंबी होती है और स्वास्थे निश्चित रूट से बेहतर होता है और चली अब आगे बढ़ते हुए तुला व्रिश्चिक और धनू राशी की करते हैं चर्चा और जान लेते हैं दैनिक राशी फल तुला राशी धन के नुकसान से फिलहाल बचाव करिये जल्दबाजी में किसी तरह का निरड़े मत लीजिए हाला की किसी मित्र की सहायता से आपको लाब होगा शनी मंत्र का अगर जब कर लें ओम शंग शनेशराय नमह तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 प्रतिशत जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा व्रिश्चिक राशी धन लाब के योग बन रहे हैं संपत्ति की समस्याएं हल होंगी वाहन का सुख आपको प्राप्त होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी करियर में सफलता के अवसर मिलेंगे संतान की खूब उन्नती होगी परिवार का सहयोग मिलेगा खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है पंड़िजी छोटी दिवाली पर कुछ जगों पर हनुमान जी का जन्मोटसब भी मनाया जाता है इस दिन हनुमान जी की उपासना आखिर कैसे करें? देखिए बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं और बहुत सारे जगों पर ये परंपरा मानी जाती है कि छोटी दिवाली पर हनुमान जी का जन्मोटसब भी मनाया जाता है कैसे करें हनुमान जी की पूजा? नरक निवारन चतुर दशी पर यानी छोटी दिपावली पर संध्या काल में हनुमान जी के सामने घी का एक दीपक जलाएं लड्डूओं में तुलसी दल डाल करके लड्डूओं का उनको भोग लगाएं पहले भगवान राम का स्मरण करेंगे नीलाम बुझ शामल को मलांगम सीता समारो पितवाम भागम पालव महाशा यक चारुचापम नमा मिरामम रगवन शनाथम पहले भगवान राम का ध्यान करेंगे इसके बाद हनुमान जी की पूझा करेंगे या तो हनुमान जी के मंत्रों का जब करें ओम हंग हनुमते नमह ओम नमो भगवते राम दूताय बहुत सारे हनुमान जी के मंत्र हैं या तो हनुमान जी के मंत्रों का जब करेंगे नहीं तो कम से कम तीन बार हनुमान चालिसा का पाठ करेंगे इसके बाद हनुमान जी से कृपा करने की प्रार्थना करेंगे और प्रसाद का लोगों में वितरन करेंगे अगर आप ऐसा करते हैं छोटी दीपावली पर हनुमान जी का जनमोचसव मनाते हैं तो हनुमान जी की विशेश क्रपा भी आपको अवश्य ही प्राप्त होगी और चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात करते हैं मकर कुम्प और मीन राशी की और जानते हैं दैनिक राशिफल पंड़त जी मकर राशी थोड़ा प्रयास करेंगे एफर्ट करेंगे तो आपके रुके हुए काम पूरे होंगे संतान पक्ष से आपको सहयोग मिलेगा और आपके स्वास्त में सुधार होता दिख रहा है खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्बराशी बेवजा की चिन्ता हो सकती है धन के खर्चे आपके बढ़े रहेंगे शाम से आपकी स्थितियों में सुधार होगा शनी मंत्र का अगर जब कर लें ओम शंग शने शराय नमह तो दिन की मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगे शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 प्रतिशक जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा मीन राशी विवाह आपका तै हो सकता है कारोबार में लाब के योग बन रहे हैं चोट चपेट से इस समय बचाव करें किसी निर्धन व्यक्ति को अगर वस्तरों का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा धानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है पंड़िट जी जब हम नरक चतुरदशी की बात कर रहे हैं तो आपने बताया किस दिन यमराज की पूजा खासतोर पर की जाती है तो क्या अन्यत दिनों में भी कोई यमराज की पूजा करके बरदान पा सकता है देखिए नरक निवारण चतुरदशी पर जो सरसों के तेल का दीपक घर के मुख्य द्वार पर जलता है उसे यम का दीपक कहते हैं और यमराज की प्रसंता के लिए उसको जलाते हैं सामान्यत वर्ष भर में दो बार ऐसे मौके आते हैं जब यम देवता की विशेश पूजा की जाती है एक मौका तो नरक निवारण चतुरदशी का ही होता है और दूसरा मौका होता है भात्री दुतिया का जिसे भईया दूज कहते हैं भईया दूज पर भी यम राज से प्राथना की जाती है अपने भाई की लंबी आयू की और उनके रक्षा की कामना इस दिन करते हैं तो नरक निवारन चतुरदशी पर और भाई दूज पर सामान्यतह यम देवता की पूजा की जाती है और ये पूजा सामान्यता मंगलकारी होती है इसके अलामा यम देवता की पूजा नहीं करते हैं अगर हम यमराज को समझें तो यमराज को एक और तरीके से हिंदू धर्म शास्त्रों में दिखाया गया है आयू के देवता के अलामा यमराज ब्रह्म साधना के आचार्य भी हैं और कठोप निशद में यम देवता ने नचिकेता को इश्वर की उपलब्धी के मार्ग भी बताए गये हैं वहां भी यमराज का उलेक आता है तो यमराज की पूजा केवल आयू और स्वास्त के लिए नहीं की जाती यमराज की उपासना और यमराज के भाव को अगर आप समझें तो इश्वर की उपलब्धी भी आप निश्चित रूप से कर सकते हैं और चलिए अब आगे बढ़ते हुए आपके सवालों का रुख कर लेते हैं तो हमारे शोव में तीसरा सवाल कहां से आया है जान लेंगे पंजची से जी आज का तीसरा प्रश्न हरशिता अगरवाल जी ने हमें लिखा है आगरा से लिखती है हरशिता इनकी जन्म की तारीक है 30 जुलाई 1980 जन्म का समय सुबह के 6 बच के 5 मिनट और जन्मस्थान है आगरा हरशिता पूछ रही हैं कि अपना मकान कब तक मिलेगा मकान में जाना बहतर होगा या फ्लैट में जाना बहतर होगा और संपत्ति के लाब की संभावनाएं क्या हैं हरशिता आपकी कुंडली कहती है कि अपरेल 2024 के पहले पहले अपरेल 2024 के पहले आप कोई मकान खरीदेंगी जो बना बनाया मकान होगा फ्लैट नहीं होगा तो ऐसा कोई मकान ऐसी कोई संपत्ति जो जमीन पर बनी हुई है ये आप अपरेल 2024 के पहले ले पाईंगी इसकी संभावना बन रही है चुकि 4th house और 4th lord प्रभावित है इसलिए मैं आपको कहूंगा कि जब भी property लीजिए उसके paper कैसे हैं उसकी बाकी चीजें कैसी हैं इसकी पूरी जाच परताल करके तब लेना आपके लिए जादा बेहतर होगा फिलहाल आप ऐसा करें नित्य प्रातह सूर्य भगवान को जल अर्पित करें और सुबह शाम दोनों समय एक एक बार हनुमान 40 का पाठ करें वो आपके लिए बहुत शुब रहेगा और जली अब वक्त आज के आखिरी सवाल का है लेकिन उसके पहले एक बार फिर से आपको याद दिला दें कि अगर आप भी कोई सवाल पंड़जी से पूछना चाहते हैं किसी समस्या का समाधान चाहते हैं तो हमें लिख सकते हैं हमारी इमेल आईडी आपी टीवी स्कृन पर है तो आज का अंतिम सवाल पंड़जी कहां से आया है जी आज का अंतिम प्रश्न दीपक मिश्रा जी ने हमें लिखा है प्रियाग राज से लिखते हैं ये दीपक जी की जन्म की तारीक है 11 अपरेल 1992 1992 जन्म का समय शाम के 4 बच के 30 मिनट और जन्म का स्थान है प्रियाग राज दीपक जी पूछ रहे हैं कि मेरा विवाह कब तक होगा विवाह कहां पर होगा और वैवाहिक जीवन मेरा कैसा रहेगा दीपक जी आपकी कुंडली के हिसाब से आपका विवाह 2024 में जून से दिसंबर के बीच में होने की संभावना दिखाई देती है ये विवाह प्रियाग राच या प्रियाग राच के आसपास ही होगा और आपका वैवाहिक जीवन कुल मिला जुलाकर कुंडली में बेहतर दिख रहा है लेकिन अभी का जो समय है आपका वो जून दो हजार चौबिस तक आपके स्वास्थे में दिक्कतें दिखा रहा है स्वास्थे का और दुरघटनाओं का बहुत ध्यान आपको बनाए रखना चाहिए फिल हाल आप ऐसा करें एक ओपल बनवा के पहने लगभग 10-12 रत्ती का ओपल चांदी की अंगूठी में दाहिने हाथ की तरजनी उंगली में शुक्रवार की शाम को एक ओपल बनवा के पहने और सुबह शाम दोनों समय अगर आप नमः शिवाय का जब करें तो वो आपके लिए बहुत बेहतर होगा पंडित जे एक और जानकारी कई लोग क्योंकि लाइटिंग का इस्तिमाल करते हैं दिवाली से पहले लेकिन दीपक का खास तोर पर महत्त्वा बताया गया है जो यह पंच पर्व है यह शुरू होता है धन तेरस पर धन तेरस पर हम दीपक जलाते हैं एक दीपक कुबेर जी के लिए और एक दीपक धनवंतरी के लिए छोटी दीपावली पर या नरक निवारन चतुर दशी पर हम एक दीपक जलाते हैं यम देवता के लिए और दीपावली पर माता लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा करते हैं, दीपकों की पूजा करते हैं और दीपक से पूरे घर को अपने सजाते हैं, प्रकाशवान करते हैं अब इसमें एक बात समझने की ये बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए, कि आप नरक चतुरदशी पर भी केवल एक ही दीपक मुख्य रूप से अपने घर के मुख्य द्वार पर जलाएंगे, और जो सामाननिता अपने घर में पूजा स्थान पर दीपक जलाते हैं, वो भ दीपावली पर जब पांच या साथ दीपकों की पूजा हो जाती है, तब आप पूरे घर में दीपक जला सकते हैं, पूरे घर में दीपकों का प्रकाश पैदा कर सकते हैं, दीपावली के पर्व के आने के पूर्व आप पूरे घर में दीपक नहीं जलाएंगे, आप केव एक दीपक घर के मुख्यद्वार पर छोटी दीपावली पर जलाएंगे और सामाननिता जो पूजा स्थान पर आपके दीपक जलता है वो आपके घर पर जलता रहेगा और चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात उनकी करते हैं जिनका जनम दुन है 11 नुएंबर को सबसे पहले आपको बहुत बहुत बढ़ाई और अब हम पंडित जी से जान लेते हैं कि आपके लिए आने वाला साल कैसा होगा जिन लोगों का जन्म दिन 11 नुवंबर को है उन्हें हम सब की तरप से जन्म दिन की हारदिक शुपकामनाएं आने वाले वर्ष में आपके करियर की समस्याएं हल होंगी धन और कर्ज की स्थिती में आपके सुधार होगा इस साल आपका स्थान परिवर्तन भी हो सकता है स्वास्त की समस्याओं का खास तोर से कोई ऑपरेशन ना हो कोई सरजरी ना हो इसका ध्यान बनाए रखना जरूरी होगा क्या करेंगे पूरे साल भर भगवान शिव की अगर आप उपास ना करें तो आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा और अब बारी है आज की जिग्यासा की जिग्यासा में सवाल ये है पंड़त जी कि क्या नरक चतुरदशी के दिन भी दान करना शुब होता है क्योंकि सनातन धर्म में तो हर त्योहार हर पर्व पर दान का महत्त्वा बताया गया है देखिए नरक निवारन चतुरदशी का पर्व आता है कार्तिक के महीने में और कार्तिक में दान करना हमेशा शुब होता है नरक चतुरदशी पर वस्त्र और सौंदर ये प्रसाधन का दान करना हमेशा शुब होता है और अगर ये दान किसी सौभाग्यवती इस्त्री को किया जाए तो इसके परिग्राम जादा बेहतर होंगे जादा शुब होंगे और अब जान लेते हैं शुब पहर के बारे में तो 11 नुवंबर का शुब पहर आखिर कौन सा होगा पंदत जी दिनांक 11 नवंबर दो हजार तेईस दिन शनीवार का शुब पहर शुब पहर का समय है शाम को 6 बजे से 7 बचकर 30 मिनट के बीच में इस समय में घर के मुख्य द्वार पर सरसों के तेल का एक दीपक जलाईए इससे समस्त परिवार के आयू की और समस्त परिवार के स्वास्थय की रक्षा होगी लेकिन करेंगे शुब पहर में ही समय फिर से नोट करें ग्यारह नवंबर शनीवार शाम को 6 बजे से 7 बचकर 30 मिनट के बीच में और अब बात करते हैं आज की गुडलक राशी की जो की है व्रिश्चिक व्रिश्चिक राशी के बारे में आजपंडित जी क्या जानकारी दे रहे हैं जान लेंगे हम आपको बता रहे हैं कि अलग-अलग राशी के लोगों के घर में वास्तु दोश कैसा होता है कितना होता है आज की जो गुडलक राशी है वो है व्रिश्चिक सामान्यतह इनके घर में वास्तु दोश जरूर होता है और ये वास्तु दोश सीलन की वज़ा से होता है या गलत दिशा में घर होता है उसकी वज़ा से होता है इसलिए अगर आपकी राशी व्रिश्चिक है तो अपने घर में सीलन की स्थिती का ध्यान आपको जरूर बनाए रखना होगा और चलिए अब जान लेते हैं वो महा उपाय जिसके लिए करते हैं आप बेसबरी से इंतजार तो आज महा उपाय में पंडित जी क्या खास लेकर आए हैं हम बात कर रहे हैं नरक निवारण चतुरदशी की नरक निवारण चतुर्दशी पर कर्ज मुक्ती के क्या उपाय होंगे नरक चतुर्दशी पर रात को एक विशेश प्रियोक करियेगा हनुमान जी के सामने एक शुद्ध सरसों के तेल का दीपक जलाईएगा और इसके बाद ओम हंग हनुमते रूदरात्म काय हूम फट ओम हंग हनुमते रूदरात्म काय हूम फट इस मंतर का यथा शक्ति जब करियेगा कम से कम तीन माला या ग्यारह माला और जब के बाद हनुमान जी से कर्ज मुक्ती की प्रार्थना करियेगा अगर आप ऐसा नरक चतुरदशी की रात्री पर करते हैं तो इससे आपको कर्ज से मुक्ती अवश्य मिलेगी बहुत बहुत शुक्री आपका पंडिट जी ये महा उपाय तमाम दर्शकों तक महचाने के लिए धन्यवाद तो चलिए यूही आपसे मुलाकात करते रहेंगे अलग-अलग विश्यों पर चर्चा भी जारी रहेगी फिलहाल शो में इतना ही देश दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रखिएगा जी एंटी